था धुक्छ आराइब उइसों करेदी करी prac या रह पर विजित करते हैं तो सबसे पहले आपसे बोला जाता है हमPS करेंगे की आपका पूरा डिपेंड रहीगा कि कि तना मिलेगा मिलेगा या नहीं मिलेगा और क्रेदिक कार्ट सब्सक्राइब मिलेगा नहीं कि या किसी company से या फिर credit card की तो सबसे पहले आपका civil score देखा जाता है उसी के base पर आपकी जितनी भी requirement है उसको fulfill किया जाता है तो सबसे पहले हमारे दिमाग में यह आता है कि civil score exactly होता क्या है credit score होता क्या है अगर मैं इस matter को पूरा इदर आपको explain करूँगा तो वीडियो बहुत लंबी चले जाएगी लेकिन इदर मैं आपको short में बता देता हूँ मान के चलिए अगर आपको कभी भी पैसे के जुरूरत पढ़ती है आप किसी से प्रोसी से रिष्टेदार से या पिर किसी भी आपके जो गौण या सहर में कोई आदमी है अगर उससे आप पैसे लेने के लिए जाते हैं तो जो भी आपको पैसे दे रहा सबसे पहले आपके कोई जान पैचान या फिर आपकी हिस्ट्री चेक करता है कि जिस बंदे को मैं पैसा दे रहा हूँ क्या यह एक्चुली मेरा पैसा वापिस कर देगा तो सेम यही भी बैंकों का प्रोसीजर है कि जब भी आप बैंक से लोन या क्रेडिट कार्ड लेने के लिए जाते है तो बैंक वाले से आपका पूरा का पूरा डाटा चेक करते है कि इस बंदे का कोई default तो नहीं है इसका सिबिल स्कोर कितना इस ने अगर पहले लोन लिया है तो क्या लोन को repayment किया है यानि एक सिबिल ऐसी संस्था है जो इतना भी आपका credit history है जो आपके pen card से attach है पूरी बैंकों को provide करती है और जैसे बैंकों के पास आपकी civil report आ जाती है तो bank decide करते है कि इसको कितना loan दिया जाना चाहिए इसका rate of interest कैसा होगा अगर आपका civil score ज्यादा अच्छा होगा 800 से लेकर 800 से ज्यादा है तो इसमें directly जो आपका loan का rate of interest है वो कम रहता अगर आपका civil थोड़ा से कम हो जाता है तो rate of interest भी बढ़ जाता है और अगर credit card की बात करें तो कम civil के उपर credit card भी bank या जितने भी company वो provide नहीं करती तो दोस्तों अभी man topic के उपर बात करते हैं कि क्या civil को बढ़ाया जा सकता है इधर दो तरह के civil आपको दिखाई दे रहे होंगे अगर आपने अभी तक कोई loan या credit card नहीं लिया और अगर आप अपना जो pen card के दौरा अपना civil चेक करते हैं या तो civil आपको minus one दिखाई दे रहा हुगा या zero दिखाई दे रहा हुगा और दूसरी condition में वो customer या borrower है जो अपना civil चेक करते हैं तो civil आपका बहुत नीचे दिखाई देगा 300 के आसपास 400 के आसपास तो वो अपना civil कैसे बढ़ा सकते हैं आप लोग जानते हैं कि जो civil की ranking रहती है 300 से लेकर 900 तक रहती है उसी के बीच में civil रहता है लेकिन जब तक किसी का civil जनरेट नहीं हुआ है या फिर किसी ने credit card या loan आज तक नहीं लिया तो उसका civil आपको minus 1 या फिर 0 में दिखाई दे रहा हुगा तो दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपके सामने साथ tips share करूँआ जिससे आप अपना civil बढ़वा सकते हैं सबसे पहले दो tips रहेंगी उन लोगों के लिए जिन्होंने अभी तक अपना civil है वो generate ही नहीं हुआ है या तो उनका 0 है या minus 1 है अगर आप इस तरह के कोई भी borrower है अगर लोन लेने की सोच रहे है या credit card लेने की सोच रहे है लेकिन आपका civil अभी minus में आ रखा है तो इसके लिए directly दो method है जिसको आप use करके अपना civil बढ़ा सकते है सबसे पहले अगर आपको कभी कोई सामान खरीदना जैसे कि आपको भी freeze खरीद रहे है washing machine खरीद रहे है या कोई भी electronic gadget है या कुछ भी equipment अगर आप खरीद रहे है किसी भी shopping mall से, shopping complex से जैसे कि reliance trend हो गया, chroma हो गया तो अगदीजे sales होगी अगर आप इनसे खरीदते हैं तो directly इनको full payment में आप कभी भी मत खरीद दिये यानि अगर आप कोई भी electronic gadget खरीद रहे है तो इसको आप EMI में convert करवा लीजिए EMI में convert करवाने के लिए आपका civil score चेक नहीं किया जाता, शिरफ आपका pen card और अधार card के base पर आप कोई भी electronic gadget खरीदते हैं तो उसको EMI में convert कर देते हैं, finance में आपको पता होगा जैसे ही आप कोई भी freeze electronic washing machine इदर से खरीदते हैं और उसका timely payment कर देते हैं जैसे ही आपका पूरा time के इसाफ से उस जितना भी आपका electronic gadget है उसकी पूरी payment कर देते हैं तो आपका civil इदर से create हो जाता है और इदर से एक अच्छा civil create हो जाता है तो first method आप जरूर यूज कीजिएगा अगर जिसका अभी तक civil create नहीं हुआ है second option आता दोतों अगर आपकी कोई salary आ रही है आपके bank account में जैसे 10,000 रुपे महिना 20,000 रुपे महिना 15,000 रुपे महिना और आपका civil अभी 0 से minus 1 के बीच में है तो CDC बात है कि बहुत सारे bank है जो fixed deposit के उपर credit card provide कर रहे हैं या फिर salary based के उपर जो minimum ranking का जो credit card है वो provide कर रहे हैं उदर से आप credit card ले लिजे और जैसे आप credit card लेते हैं उसका utilization करते हैं utilization करने के बाद जैसे जैसे आप उसकी payment है जो timely करते रहते हैं जो एक अच्छा civil score है उदर से create हो जाता है next दो बात करते हैं पांच tips यदि आपका civil score कम है already आपका civil score generate हो रखा है तो सबसे पहले दोस्तों क्योंकि आपको हमेशा जान रखा हैं कि जब भी आप कोई credit card है यह दिया आपके पास है credit card का utilization है आप 30% से ज्यादा मत कीजिए क्योंकि अगर मानके चलिए एक लाख रुपे के आपकी credit limit है तो 30,000 रुपे तक उसमें spend कीजिए अगर इससे ज्यादा amount आप अपने credit card से spend करत तो directly आप एक credit score के उपर adverse effect पड़ता है तो 30% से ज्यादा आप अपने credit card का इस्तेमाल मत कीजिए या फिर जो OD की facility आपको provide की गई है नेक्स दो जब भी आपको credit card आप apply करते हैं तो जब भी आप एक credit card apply करते हैं तो दुसरा अगर आप credit card apply करना चाहते तो कम से कम उसके बहुत सारी application आपको credit card का option देती हैं आपके पास message आता अगर बार बार आप उनके credit card apply करेंगे reject हो रहे हैं या बार बार बहुत सारे credit card apply करेंगे तो इसका बहुत बड़ा adverse effect आपके credit history में पड़ता है क्योंकि credit जो civil है ये जान रहा है कि इस बंदे को बहुत ज्यादा credit की requirement ह तो वो उसी हिसाब से आपके civil को नीचे लाके रख देता है दूसरा जोस्तो आप जानते कि अगर आपकी कोई loan EMI चल रही है तो उसको timely payment करते रहे है अगर आप timely payment करते रहेंगे तो जो आपका civil है पूरी तरह से maintain रहेगा और next point बहुत ही जरूरी है बहुत सारे लोग बार बार civil check करते हैं जैसे कि पैसा बजार हो गया पेटियम हो गया बैंक बजार हो गया बहुत सारी third party application है जो आपका civil को check करवाती है आप उसके अंदर civil देखते हैं तो कभी भी third party application से आप अपना civil check मत कीजिए क्योंकि उदर से भी inquiries है जो वो create होती है आपके civil में कि बंदा ब कर लीजिए या फिर जो state bank of India की home loan की website है उदर से भी free में और बिल्कुल latest civil check होता है अगर आप उदर से चेक करना चाहते तो इदर i button पर मैंने वो वीडियो दे दी है इदर से आप चेक आउट कर लीजिए चिरफ या तो state bank of India की home loan की website से या फिर civil की authorized website से ही आप civil check कर लीजि तो जो भी आपका कोई loan EMI चल रही थी आपका loan अगर अलेडी बंद हो चुका है close हो चुका है तो जब भी आप civil check करते तो 100% ये उसके अंदर जरूर चेक कीजिए कि जो loan था आपने पूरा पहले भर दिया क्या वो loan अभी civil में close दिखा रहा है अगर वो close दिखा रहा है तो ताकि जो credit requirement है वो आपकी बढ़ जाती है अगर आपका कोई loan open है और आप दोबारा loan के लिए apply करते है तो जो 30% वाड़ा criteria वो भी और शात में आपके जो civil के अंदर credit requirement है वो create होती है तो जिससे civil down आ जाता है जब भी आप अपना civil check करते है 100% पूरी टरमेंड कंडिशन उसम अगर ये चीज़ें आप अच्छी तरह से check करते तो आपका civil है अच्छी तरह से improvement करें और दोस्तों next एक और बहुत ही अच्छा option है आप अपने civil को improve करवाने के लिए बहुत सारे लोग आजकल online shopping करते हैं जैसे कि Flipkart हो गया Amazon हो गया Snapdy लोगी Tata Click हो गया इनके उपर दबा आके shopping करते हैं तो अगर आपका civil create ही नहीं हुआ है या फिर आपका civil है अगर वो अभी तक improvement नहीं है तो जब भी आप इन online जितनी भी shopping की website है इन से shopping करते हैं तो सबसे best है कि आप EMI debit card के उपर आपको option मिल जाते है कि जो आपका debit card है उसके उपर EMI के option मिल जाते है तो अगर आपका civil improve नहीं हुआ और civil create नहीं हुआ है तो सबसे best है कि अपने civil को improve करने के लिए जो online shopping website है उनके उपर जब भी आप समान खरीते हो तो जो option रहता है कि debit card के उपर EMI उसको आप choose कर लिजिए क्योंकि उसमें जो आपको एक limit भी मिलती है और जैसे उस समान के उपर आप प हूँ या फिर किसी भी तरह की online shopping का जितना भी data है आपके civil में report होता है और जैसे जैसे आप timely यह सब चीजे करते रहते एक अच्छा खासा जो civil है आपका improve हो जाता है तो दोस्तों यह थी civil से related साथ बहुत ही important जानकारिया आप इन चीजों को जरूर adopt कीजिए और आप देख कीजिए तब दोस्तों नेक्ट वीडियो के लिए तब तक जैहिंद बने मादर